हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आपका इस चैनल Technical Blog में। आज की जो वैकेंसी है यार, वो Delhi subordinate service selection commission board की तरफ से निकाली गई है। यहाँ पर जूनियर इंजीनियर, टेक्निकल असिस्टेंट जैसे पोस्ट निकाले गए हैं। अगर आप बी बी टेक वाले हैं, डिप्लोमा वाले हैं, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल अगर ब्रांच से आप हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और इस नोटिफिकेशन को मैं पूरा बताऊँगा, तो आप पूरे वीडियो में बने रहना। यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं, ये जो जारी हुआ इसका नोटिफिकेशन, ये अप्रूवल जो मिला है ये 4 मार्च 2021 से मिला है। उसके बाद यहाँ पर और चीज़ें आपको मैं बताऊंगा। डेट जो है आप देख सकते हैं 15 मार्च से अप्लाई कर सकते हैं और 14 अप्रैल तक, यानी एक महीने का टाइम आपको दिया गया है। तो यहाँ पर डिफरेंट डिपार्टमेंट में निकली हुई है वैकेंसी। तो यहाँ पर बेसिकली मैं बात करूँगा डिग्री डिप्लोमा वालों के लिए। यहाँ देखेंगे आप सिविल टेक्निकल सिविल असिस्टेंट की पोस्ट निकली है, जिसका पोस्ट कोड है 321। और यहाँ पर department of technical training and technical education, यहाँ पर ग्रेड पे 2400 रुपये है। ईवीएस की एक वैकेंसी है, यूआर की 5, ओबीसी की 2, एससी की 1, उसके बाद एसटी की एक वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पर। और केमिकल असिस्टेंट की, टेक्निकल असिस्टेंट पब्लिक हेल्थ, यहाँ पर department of training and technical assistant की यहाँ पर एक पोस्ट निकाली गई है, ओबीसी की एक पोस्ट निकाली है, टोटल 2 पोस्ट है। यहाँ पर आप देखेंगे तो इसकी 10 पोस्ट निकाली गई है टेक्निकल असिस्टेंट सिविल की, और भी ब्रांचेस की निकाली गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑटोमोबाइल की निकाली गई है, उसके बाद प्रोडक्शन की निकाली गई है, मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स की है, मॉडर्न ऑफिस की है, और यहाँ पर प्लास्टिक की भी निकाली गई है। यहाँ पर देख सकते हैं टेक्निकल असिस्टेंट प्लास्टिक की यहाँ पर टोटल 2 पोस्ट निकाली गई है। असिस्टेंट केमिस्ट की जो है यहाँ देखेंगे लगभग 40 पोस्ट निकाली गई है। उसके बाद लेबोरेटरी अटेंडेंट की यहाँ पर 66 पोस्ट निकाली गई है। उसके बाद अगली जो ब्रांच है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए यहाँ पर अलग से पोस्ट निकाली गई दिल्ली जल बोर्ड में। यहाँ पर आप देखेंगे इसके ग्रेड पे बारह बयालीस सौ रुपये है, क्योंकि ये जूनियर इंजीनियर वैकेंसी यहाँ पर काफ़ी सारी पोस्ट निकाली गई है। देखेंगे तो लगभग 62 पोस्ट है, कंपेरिजन टू अदर ब्रांच ज़्यादा ही पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है। ड्राफ्टमैन ग्रेड की जो निकाली गई है ये भी 4600 ग्रेड पे है, यहाँ पर लगभग 16 पोस्ट पूरी निकाली गई है। पर्सनल असिस्टेंट की है, फार्मासिस्ट की है, और भी यहाँ पर देखेंगे अदर अदर ब्रांचेस की निकाली है। जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की भी सीट निकाली गई है, तो यहाँ पर लगभग इनके 31 पोस्ट है। यहाँ पर इनके ग्रेड पे 4600 रुपये हैं, यानी जो भी जूनियर इंजीनियर के जो पोस्ट है वहाँ पर उनके ग्रेड्स इन्होंने 4600 रुपये दिया है और टेक्निकल असिस्टेंट की कम दिया हुआ है, जैसा कि रहता है असिस्टेंट के लिए। उसके बाद यहाँ पर अलग अलग ब्रांचेस के लिए और भी निकाला गया है, स्पेशल एजुकेटर के लिए है, तमाम तरह के लिए है। आप इसका नोटिफिकेशन मैं दे दूंगा टेलीग्राम पर, टेलीग्राम का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, तो वहां से जाकर आप पूरा देख लीजिएगा। आप जिस भी पोस्ट में एलिजिबल है वहां से आप अप्लाई कर दीजिएगा।
और इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट पब्लिक हेल्थ की है। तो यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है कि मैट्रिकुलेशन कि आपके पास हाई स्कूल होना चाहिए, उसके बाद मिनिमम टू ईयर डिप्लोमा यानी कम से कम दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए। अगर आप तीन साल का डिप्लोमा है तब भी अप्लाई कर सकते हैं। ये किसके लिए है? ये टेक्निकल असिस्टेंट जो है पब्लिक हेल्थ के लिए है। और या तो आपके पास बी बी टेक है, अगर आपके पास डिग्री है इससे रिलेटेड, अगर इसमें रिलेटेड डिग्री है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं बात करूँ टेक्निकल असिस्टेंट के लिए भी वही पोस्ट इन्होंने बताई हुई है। टेक्निकल असिस्टेंट सिविल की मैं बात करूँ, department of training and technical education, तो यहाँ पर आपके पास हाई स्कूल होना चाहिए प्लस डिप्लोमा होना चाहिए। यहाँ पर आप देखेंगे टोटल दस पोस्ट है टेक्निकल असिस्टेंट की, जैसा कि मैंने पहले ऊपर बता दिया है। और आपके पास बी बी टेक डिग्री है, अगर आपने बी टेक किया हुआ है, बी किया हुआ है तो सिविल से आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर जो नंबर मतलब जो डिप्लोमा आपने किया है कम तीन साल दो साल का मिनिमम होना चाहिए, यानी अगर आपने आईटीआई किया है डिप्लोमा सिविल से तो भी यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके साथ आपका हाई स्कूल होना चाहिए, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट उसके साथ आपके पास होना चाहिए। टेक्निकल असिस्टेंट का उसके लिए भी वही चीज़ इन्होंने मांगा हुआ है। और भी चीज़ें हैं, टेक्निकल असिस्टेंट ऑटोमोबाइल से है, जो मैकेनिकल वाले ब्रांचेस के मेरे भाई हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। प्रोडक्शन वाले के लिए भी सूट सीट यहाँ पर निकाली गई है। असिस्टेंट मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स की सीट निकाली गई है। Technical assistant modern office practice की सीट निकाली गई है। उसके बाद और भी चीज़ें इन्होंने बताई हुई है और भी ब्रांचेस के बारे में इन्हें डिटेल से अलग अलग बताया हुआ। असिस्टेंट केमिस्ट के लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, यानी आपके पास जो है ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए अन्य चीज़ों के लिए। यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर यानी एई के लिए जो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की जो वैकेंसी निकाली गई है दोस्त, यहाँ पर डिग्री इन इलेक्ट्रिकल या mechanical engineering from recognise university, यानी यहाँ पर आपके पास डिग्री होनी चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, जैसा कि असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी में रहता है। तो अगर आपने बीटेक किया हुआ है तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल ब्रांच से अगर खास कर किया है तो। एज वगैरह वही बहुत वो है, ठीक ठाक है, क्योंकि यहाँ पर थर्टी ईयर तक लगभग मांगा गया है, जैसा कि सभी वैकेंसीज में मानता है। उसके बाद छियालीस सौ ग्रेड पे यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है। उसके बाद जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की जो है, यहाँ पर आप देखेंगे electrical mechanical from any recognise institute से आपके पास जो है वो डिग्री होनी चाहिए। Three year diploma in electrical mechanical from recognised board plus two year experience. अगर आपके पास डिप्लोमा है इसके लिए तो आप जूनियर इंजीनियर के लिए तो आपको दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, नहीं तो अगर आपने बीटेक किया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पर ड्राफ्टमैन के लिए जो यहाँ पर निकाली गई वैकेंसी, यहाँ पर आर्किटेक्चरल असिस्टेंटशिप, यानी आपके पास आर्किटेक्चरल असिस्टेंट में टू मतलब दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए, या तो आप टेंथ होने चाहिए। उसके बाद pass diploma in draftsman recognise any institution, three year post code experience in preparation of drawing maps. तो आपको ये चीज़ें ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद दिल्ली जल बोर्ड के लिए जो इन्होंने बताया है, आप देख सकते हैं असिस्टेंट के लिए, पर्सनल असिस्टेंट के लिए है, फार्मासिस्ट के लिए है, उसके बाद फार्मासिस्ट यूनानी के लिए है, उसके बाद असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए है, जूनियर स्टेनोग्राफर के लिए, जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए भी इन्होंने बताया हुआ है degree in electrical engineering from institute by central government. और उसके बाद यहाँ पर आप, आपके पास अगर डिप्लोमा है तो कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास तो होना ही चाहिए, तभी यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने टेक्निकल असिस्टेंट के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा हुआ है। अगर आपने डिप्लोमा किया है, बीटेक किया हुआ है तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सिक्योरिटी सुपरवाइजर के लिए यहाँ पर इन्होंने हाइट वगैरह मांग ली है, तो इसका अलग अपना क्राइटेरिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं आगे बढ़ता हूँ और भी चीज़ें आपको बताऊँगा कि यहाँ पर इंस्ट्रक्शन जो इन्होंने दिए हैं। Benefits of reservation various category S C S T E W S shall be the policy of government of N C T Delhi. तो अगर आप दिल्ली के हैं तो यहाँ पर ये सारी सुविधाएं आपको मिलने वाली है। अगर आप और कहीं से हैं तो आपको ये सुविधाएं नहीं मिलने वाली है, आपको जनरल में काउंट किया जाएगा। The candidate must be carry an Aadhaar card. आपके पास कोई भी एक आईडी प्रूफ होना चाहिए एग्जामिनेशन एग्जाम सेंटर पर। उसके बाद एग्जामिनेशन फ़ीस इन्होंने यहाँ पर हंड्रेड रुपये रखी हुई है पीडब्ल्यूडी और अदर के लिए। इन्होंने यहाँ पर वुमेन कैंडिडेट्स, उसके बाद यहाँ पर belonging to schedule S C S T P W D ex service man से अगर आप बिलोंग करते हैं are exempted exam fees paying E ex service man already. तो यहाँ पर इन्होंने बताया है कि आप fees will be not refund. तो यहाँ पर अलग अलग के लिए इन्होंने फ़ीस बताई हुई है। यहाँ पर इन्होंने क्लियरली नहीं लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर जहाँ तक है कि जनरल कैटेगरी के लिए सौ रुपये रखी गई है। उसके बाद जो मतलब रिजर्वेशन की कैटेगरी में आते हैं उनके लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है। आपका सिलेक्शन जो होने का है वो टू मोड में होगा, टीयर वन उसके बाद टीयर टू, यानी दो एग्जाम आपको देना है, स्किल टेस्ट देना है, अप्लीकेबल अगर है तो आप उसको देना पड़ेगा, जिसमें भी मांगा है तो आपको स्किल टेस्ट भी देना पड़ेगा। और उसके बाद सिलेबस की यहाँ सिलेबस के लिए उन्होंने बताया जनरल अवेयरनेस, जनरल इंटेलिजेंस यानी reasoning, arithmetical numerical, Hindi knowledge. तो यहाँ पर अलग अलग के लिए इन्होंने बताया है जनरल टेक्निकल के लिए। उसके बाद यहाँ पर two tier examination, tier one होगा, टीयर टू होगा, एमसीक्यू में होगा। दूसरा जो एग्जाम आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, यानी वहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा, लिखने वाला एग्जाम होने वाला है, इन्होंने पहले ही बता दिया है। उसके बाद रिजर्वेशन बेनिफिट के बारे में इन्होंने बताया है। यहाँ पर छूट भी अलग अलग कैटेगरी के लिए इन्होंने बता दिया है कि आपको कितनी एज में छूट मिलने वाली है। यहाँ पर और भी चीज़ें इन्होंने बताई हुई हैं एमसीक्यू के बारे में, अलग अलग अगर आप ब्रांचेस से हैं तो यहाँ पर इन्होंने बताया है टेक्निकल असिस्टेंट के लिए, अलग अलग टेक्निकल पोस्ट के लिए, तो यहाँ पर क्या क्या आपका होना चाहिए, यानी किस तरीके से सिलेबस होना चाहिए, सब कुछ इन्होंने बढ़िया से बताया हुआ है। तो ये नोटिफिकेशन पढ़ के आप अप्लाई ज़रूर करिए, बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है। DSSSB यानी दिल्ली में आपको नौकरी मिलेगी भाई। तो ये पूरा नोटिफिकेशन था। वीडियो आपको कैसा लगा एक लाइक करके ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you.